नमस्कार, मैं नाज़मिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। नागरिकता संशोधन कानून यानी कि सीएए, इसके विरोध में, सिर्फ इसके ही विरोध में नहीं, एनपीआर एनआरसी के भी विरोध में शाहीन बाग की वो महिलाएं दो महीने से ऊपर धरने पर बैठी हैं। इसी ठंड में वो धरने पर बैठना शुरू किया था और अब तक वो वहां पर मौजूद हैं। वहां पर सिर्फ महिलाएं ही नहीं, बुजुर्ग महिलाएं भी हैं, छोटे-छोटे बच्चे भी हैं, मासूम से बच्चे भी हैं और तमाम युवा वर्ग भी वहां मौजूद हैं। सभी विरोध कर रहे हैं इस एक्ट का। यहाँ अपनी मौलिक अधिकार को प्रकट करते हुए लोकतंत्र को बचाने के लिए यहाँ पर वो धरने पर बैठी हैं। वो नागरिकता पर सवाल उठाए गए इस मुद्दे को लेकर फिर से जवाब नहीं देना चाहती हैं। हम सिर्फ एक मुस्लिम समुदाय से हैं तो हमें जवाब देना होगा, वो ये साबित नहीं करना चाहती क्योंकि वो एक भारत में रहती हैं और भारत कई धर्मों से मिलकर बना है, कई एकजुटता इसमें दिखाई देती है। तो ऐसे में बार-बार नागरिकता ना पूछी जाए और एक समुदाय को इस एक्ट में ना जोड़ना सबसे बड़ी कमजोरी भारतीय जनता पार्टी और सरकार की है। जिस तरीके से लोकसभा और राज्यसभा में इस बिल को तो पास करा लिया, लेकिन एक समुदाय के बारे में नहीं सोचा, क्योंकि कहा गया कि बहुसंख्यक वहां पर मुस्लिम लोग रहते हैं तो उन्हें क्या खतरा हो सकता है। जो अल्पसंख्यक हैं तो वो भी उनका ही देश है, जब उन्हें वहां परेशानी हो रही है तो उन, उन लोगों को भी हो सकती है। तो सवाल यही था कि आपको सभी समुदाय को लेकर चलना चाहिए था। अगर आप धर्म के आधार पर नहीं देख रहे थे तो, अगर आप भारत के बारे में ही सोच रहे थे और उन अत्याचारों को लेकर सोच रहे थे जो उन अल्पसंख्यकों के साथ हुआ है, तो आपको सभी समुदाय को लेकर जोड़ना चाहिए था, एक समुदाय को हटाकर बातचीत नहीं करनी चाहिए थी। इसी को लेकर आपको बता दें कि शाहीन बाग के इस धरने पर सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई के दौरान अपना फैसला भी सुनाया। पहले जब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया तो शीर्ष अदालत ने यही कहा कि आप पब्लिक में ऐसे धरने पर नहीं बैठ सकते। ऐसे ही बीते दिनों एक और, अ, सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया और कहा कि पब्लिक में धरने पर ऐसे नहीं बैठा जा सकता, आपको धरना या तो शिफ्ट करना होगा या तो धरना आपको खत्म करना होगा। खत्म करने की बात तो यहाँ बिल्कुल भी नहीं आती है, लेकिन जिस तरीके से जवाब मिल रहे हैं, अमित शाह के आवास पर वो जाना चाहती थी, कहा जा रहा था कि अमित शाह ने खुद इनविटेशन दिया था, उन्हें न्योता दिया था कि आप हमारे यहाँ पर आइए, बातचीत करिए, हम सवालों के जवाब देंगे। उससे मुकरते हुए और वादा खिलाफी करते हुए अमित शाह यहाँ पर दिखाई दिए थे।
धोखेबाजी की थी उन शाहीन बाग की महिलाओं के साथ। फिर उसके बाद शाहीन बाग की महिलाओं की उम्मीद कहीं ना कहीं टूटती हुई दिखाई दे रही थी। तो अब ऐसे में सुप्रीम कोर्ट के वकील कुछ और फैसला करते हुए भी नजर आ रहे हैं। वो कह रहे हैं कि बुधवार को शाहीन बाग की उन सभी महिलाओं से मुलाकात करेंगे वहीं पर और उनसे बातचीत करेंगे कि वो इस धरने को खत्म कर दे। तो यहाँ पर वरिष्ठ वकील संजय हेगड़े और वजाहत हबीबुल्ला और sadhana ramachandran, ये तीन वकील थे जो सुप्रीम कोर्ट में फैसला सुनाते वक्त मौजूद थे और फैसला सुना रहे थे। तो उस दौरान ये भी कहा गया संजय हेगड़े की तरफ से, उन्होंने शाम को दिल्ली पुलिस से मुलाकात भी की और मुलाकात में यही बात सामने आई कि पुलिस के द्वारा कहा गया कि वहां पर ट्रैफिक भी बाधित हो रहा है और धरना इन इन जगहों पर लगाया गया है। तो उसके तहत अब ये संजय हेगड़े और तमाम वकील जो हैं बुधवार को उनसे मुलाकात करेंगे और धरना हटाने की बात करेंगे। क्या शाहीन बाग की महिलाओं का हौसला अब टूट जाएगा? क्या वो हार मान लेगी? क्या है आपका कहना सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद? क्या है आपकी राय? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मुझे दीजिए इजाजत और ऐसी बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए SPN9 news.